Hello and welcome friends, Tally Prime सीखने की सीरीज में मैं सुर आज आपका स्वागत करता हूँ यहां पर देख सकते हैं, हम Gateway of Tally पर हैं और कभी-कभी क्या होता है, कि आप उस traditional method को छोड़ करके कोई दूसरा method यूज़ करना चाहते हैं अगर आपको किसी भी voucher में entry pass करनी है, तो shortcut की यहां से क्या हो सकती है यहां पर देखिए V highlight है, V, अगर आपको voucher में जाना है तो V press कीजिए अगर आपको alter पर जाना है तो A press कीजिए, अगर आपको chart of account पर जाना है तो H press कीजिए आप इस traditional method को follow नहीं करना चाहते हैं, आप control के साब G press कर दीजिए ऐसे ही control G press करते हैं, तो यह देखिए यह window open हो जाती है, आप directly voucher entry pass कर सकते हैं create voucher, यहां पर voucher में जा सकते हैं और यहां पर show more पर जैसे ही click करते हैं इस सारी चीज़े आपको दिखाई पड़ती है, तो अगर आपको voucher entry pass करनी है, तो आप directly यहां पर जाईए, तो आप क्या press करेंगे, तो यहां पर देखिए create voucher दिख रहा है, आप CC पर जाके enter press कर दीजे, आगए आप general voucher में, और यहां से आप change कर लिजे, effect press कर लिजे, ज इस तरीके से आप कर सकते हैं, तो यह भी एक method हो सकता है, control G, जहां से आप सारी चीज़े आपको मिल जाती है, ठीक है?